दोस्तों, आज बहुत दिनों बाद मैं एक वीडियो लेकर आया हूँ हमारे चैनल NOWLEDGE NEVER DIES पे। कुछ दिनों में बहुत बिज़ी था, पढ़ाई चालू थी और एलएलबी कंप्लीट हो चुकी है, रिज़ल्ट आना बाकी है। आज मैं आपके सामने एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूँ कि जब हम Bare Acts पढ़ते हैं तो जो दिक्कतें हमको आती है उसको मेमोराइज़ करने के लिए, दिमाग में रखने के लिए, तो वो बहुत भारी पड़ जाता है कभी-कभी। तो आज मैं आपको ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा कि अगर आपने इस पर कमांड कर ली तो समझ लीजिए कि आपने बहुत बड़ा मैदान मार लिया, मैं ये कहूँगा, क्योंकि ये जो ट्रिक है ये मेरी प्रैक्टिकल है और मैंने जब से इस ट्रिक को इस्तेमाल किया हूँ तो मुझको बहुत ज़्यादा इसमें फ़ायदा हुआ है। तो हमारा टॉपिक है one memorising trick for all Bare Act sections. यानी जब जुडिशरी की हम सिविल जज पढ़ने के लिए तैयारी करते हैं तो ये जो कैलकुलेशंस मैंने बन-, बताया हूँ ये बहुत ज़्यादा हमको इसमें फ़ायदा पहुँचाएंगी। तो without wasting any time, अ, वीडियो की ओर चलते हैं। सबसे पहली चीज़ आपको देखना है कि जो आपका इंडेक्स होता है, जैसे मिसाल के तौर पे अगर सीपीसी है तो सीपीसी का जो इंडेक्स है जहाँ पे सब Bare Acts, अ, मौजूद है, जहाँ पे सब सेक्शंस मौजूद है, सॉरी जो सेक्शंस मौजूद है सेक्शन 1 2 3 4 5, उनको सुबह उठते ही आपको पढ़ लेना है और डेली मैं बोलूँगा आपको एटलीस्ट 10 सेक्शंस आपके हिसाब से पढ़ना है। अगर मैं इसको मैथ्स कैलकुलेशन करूँ अगर इसकी मैं, तो सेक्शन 1 अगर सीपीसी में है, सीआरपीसी में है, इंडियन एविडेंस एक्ट में है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में है, अगर सेक्शन 1 है तो अगर सेक्शन 1 को आप सिर्फ रीडिंग के लिए 2 मिनट दे रहे हो और उसको फिर रिवाइज करके मेमोराइज करने के लिए आप उसको 3 मिनट दे रहे हो, तो 5 मिनट पर सेक्शन आपको एक सेक्शन याद करने के लिए लगता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपने इसको उसूली तौर पे याद कर लिया, अब आपको इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं, नहीं। इसके आगे क्या करना है ये आपको कि आपके दिमाग में इस तरीके से बैठ जाए कि आपको रात में नींद में भी कोई उठा के पूछेगा तो आप भूलोगे नहीं। 5 मिनट 10 सेक्शंस डेली 50 मिनट लगता है, यानी एक घंटे में, अ, 10 मिनट कम। इसका मतलब ये हुआ कि अगर सीपीसी में 158 टोटल सेक्शंस है तो आपको ऑलमोस्ट 16 डेज इसको याद करने में, इसको पढ़ने में लग जाएंगे। विद इन 16 डेज आप एटलीस्ट इतने एबल तो हो जाओगे कि आप सीपीसी के सेक्शंस को अपने दिमाग में रख सकते हो। यानी अगर कोई पूछे आपसे कि सीआरपीसी में 125 क्या है, तो आप बोल सकते हो कि 125 में, अ, मेंटेनेंस की बात की गई है। एटलीस्ट इतना आप पहुंच जाओगे। अब पॉइंट नंबर 3 जो है इसका, कि अभी 16 डेज़ तो हमको लग गए इसको याद याद करने के लिए, समझने के लिए, और चार दिन जो बचे हैं 20 दिन कंप्लीट होने में, हमने यहाँ पे सीपीसी के लिए 20 दिन का टारगेट बनाया है, सीआरपीसी के लिए आप अलग टारगेट बना सकते हो। तो अब सीपीसी को कंप्लीट करने के लिए चार दिन और चाहिए तो 20 डेज़ हो जाएंगे। अब इस 158 सेक्शंस को अगर हम चार दिन से डिवाइड करते हैं, यानी आपको एक दिन में 40 सेक्शंस याद करने पड़ेंगे। तो ये जो 40 सेक्शंस आपको याद करने हैं, ये मॉर्निंग की बात नहीं है, यानी अगर आपने टारगेट बना ही लिया है कि मेरे को सिर्फ और सिर्फ सीपीसी कंप्लीट करना है विद इन ट्वेंटी डेज़, तो आपको रोज़ फिर चार दिन के लिए चालीस सेक्शंस डेली आपको पढ़ने पड़ेंगे। नाउ आपको 158 सेक्शंस इस तरीके से याद हो चुका है कि उसूली तौर पर इनकी सारी बातें आपके दिमाग में बैठ चुकी है। अब यहाँ पर हमारा काम रुका नहीं है। अब आपको करना क्या है कि जैसे लिंकिंग करना आपको सीखना है, लॉ की लिंकिंग्स, स्टैट्यूट्स, सेक्शंस की लिंकिंग आपको करना सीखना है। जैसे मिसाल के तौर पे अगर सेक्शन 125 जैसे मैंने बताया मेंटेनेंस की बात करता है, तो आपको क्या करना है कि आपको लिंकिंग करना है कि ऐसा और कौन से कानून है जो मेंटेनेंस की बात करता है। जैसे सेक्शन 24 और 25 of the Hindu marriage act ये मेंटेनेंस की बात करता है। Section 18 of the Hindu adoption and maintenance act ये मेंटेनेंस की बात करता है। तो इस तरीके से अगर आप करोगे तो ऐसा हो नहीं सकता कि आपसे ये दिमाग में से निकल जाए कि ये सेक्शन क्या है, ये सेक्शन क्या है। ये लिंकिंग बहुत, अगर आपने ये लिंकिंग करना कानून में सीख लिया, देखिए जुडिशरी का जो एग्ज़ाम होता है सिविल जज का, या किसी ने यूपीएससी ऑप्शनल लिया है, तो हो नहीं सकता कि उसको Bare Acts के बगैर वो एग्ज़ाम में जाकर बैठ जाए और पास हो जाएगा अच्छे नंबर से। Bare Acts पे कमांड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने ये जो उसूल बताया हो Bare Acts याद करने के लिए, ये बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। लास्ट में आपको क्या करना है कि रिपीटेडली आपको इन Bare Acts को रिवाइज करता रहना है, पढ़ता रहना है, ये सेक्शंस के नंबर याद करते रहना है। इससे ये होगा कि आपके दिमाग में ये सारे जितने भी सेक्शंस आए हैं सीपीसी, सीआरपीसी के, ये आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाएंगे। आपको कोई भी पूछेगा 144 की धारा क्या है तो आप बता पाओगे, या आईपीसी का 420 क्या है आप बता पाओगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें अगर आप इस हिसाब से चलते हो जैसा मैंने बताया हो, तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें फ़ायदा होगा। इसकी मैं आपको पीडीएफ हमारे लिंक पर भेज देता हूँ, हमारे डिस्क्रिप्शन में भेज देता हूँ, जो हमारा टेलीग्राम पर चैनल भी है वहाँ पर भी, और इसी यूट्यूब चैनल पे मैं आपको इसको लगा देता हूँ, तो आप गो थ्रू कर सकते हो उससे। Thank you very much.